जियो कॉंसेप्स नामाइप इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम मेजर्स ओफ डिस्पर्जन या अपिकरन के मापों पर सर्चा करेंगे और खास तोर से माध्य विचलन या मीन डेविशन को समझने का प्रियास करेंगे। पहला परशच्ण है अपिकरन के मापों या मेजर्स ओफ डिस्पर्जन का क्या अर्थ है तथा इनकी क्या आवशक्ता है। केंद्री प्रिविर्टी या मेजर्स ओफ सेंट्रल टेंडेंसी के किसी भी मापक में यह विसेशता नहीं होती कि वे अकेले ही आंक्डों के वितरन के गुणों या विसेशताओं को सही डंग से बता सके क्योंकि ये मापक आंकडों के वीतर की परिवर्तन शीलता या वैरियबिल्टी को पकड़ पाने में असमर्द है इसलिए आंकडों के वीतर की परिवर्तन शीलता को जानने के लिए अपिकरन के मापों या मेजर्स ओफ डिस परजन की आवशित्ता पड़ती है अपिकरन के माप हैं जो इस प्रकार है नमबर एक प्रसार या रेंज नमबर दो चतुर्थ विचलन या क्वार्टाइल डैविएशन नमबर तीन माद्दे विचलन या मीन डैविएशन नमबर चार प्रमाप विचलन या स्टेंडर डैविशन नमबर पाँच सापेक्ष विचलन या रिलेटिव डिस्परजन और आज के इस वीडियो में हम खास तोर से चर्चा करेंगे माद्दे विचलन पर या मीन डैविशन पर तो आईए ही स्टार्ट करते हैं माद्दे विचलन का क्या अर्थ है या मीन डैविशन का क्या अर्थ है माद्दे विचलन या मीन डैविशन का अपिकरन के मापों में एक महत्मून इस्थान है माद्दे विचलन ग्याद करने के लिए सर्व प्रत्म आखड़ों का माद्दे या mean या कोई uncentral value जैसे मदी का median या बहुलक या mode निकाला जाता है प्रितेक मद फिर प्रितेक मद से माद्य या केंद्री value को गटाया जाता है फिर जो भी मूल निकल कराता है उसे हम विचलन या deviation कहते हैं अब जमा और गटा के चिन्नों को नजर अंदाज करते हुए इन सभ भी deviation को या wICलन को जोल दिया जाता है तथा कुल मदों की संख्या अर्था एंसे भाग कर दिया जाता है इस प्रकार जो भी मूल निकल कराता है उसे हम माद्य विचलन कहते हैं दूसरे सब्दों में कहें तो माद्दे विचलन क्या है किसी भी केंद्रिय प्रवर्टी के माप जैसे मीन, मोड या मीडियन इस वैलू से प्रतेक वैलू कितनी दूरी तक इस्तित है उनके बीच का गैप निकाला जाता है और सभी वैलू को ये गैप निकालकर टोटल किया जाता है और उसके बाद फिर उसका उसल निकाल लिये जाता है तो मीन डैवूर्शन ये है कि किसी भी डेटा में जितने भी आँकड़े हैं जितने भी मद हैं वो उसलन मीन वैलू से कितनी दूर तक फैले हुए हैं यह इसका अर्थ है नेश्ट पॉस्चन इस माद्द विचलन का उधारन अब हम माद्द विचलन को इस उधारन के द्वारा समझने का प्रियास करेंगे इस उधारन में A, B और C तीन इस्थान हैं जिन पर उत्पादन पांच सालों का उत्पादन एकाईयों में दिया गया है 2001 से लेके 5 तक ये 5 वरसों का उत्पादन इन ग्रीन कॉलम्स में दिया गया है A स्थान के लिए है 2, 3, 2, 2, 1 यूनिट B इस्थान के लिए 1, 2, 4, 0, 3 और C के लिए 0, 1, 1, 1, 7 तो ये उत्पादन है जब हम मीन को देखते हैं इस इन आकणों के सेंटरल वैलू को देखते हैं जो की मीन है तो मीन में हम पाते हैं कि तीनों इस्थानों के लिए मीन क्या है? दो आ रहा है इसका मतलब ये हुआ कि तीनों इस्थान एक जैसी समानता रखते हैं यानि तीनों इस्थानों में कोई अंतर नहीं है जब हम मेजर्स आफ सेंटरल टेंडेंसी की बात करते हैं तो वो क्या है? सिर्फ एक पक्ष को दिखाते हैं जैसा कि इसमें दिखा रहे हैं कि ये तीनों इस्थान एक जैसे हैं इसमें कोई अंतर नहीं है लेकिन मेजर्स आफ सेंटरल टेंडेंसी की जो का जो खामी है वो ये है कि इसकी डेटा के अंदर जो वैरिविल्टी है जो परिवर्थन सीलता है जो बिन्यता है उसको ये मेजर्स जो है कैप्चर करने में असमारत हैं तो इसे कैप्चर करने के लिए हम क्या करते हैं मेजर्स आफ डिस्पर्जन का इस्तमाल करते हैं तो आईए हम कैल्कुलेट करते हैं मीन डेविशन को mean division calculate करने के लिए सबसे पहले हमने क्या किया mean निकाला है जो की प्रतेक इस्थान के लिए 2 है अब प्रतेक इस्थान के प्रतेक मद से mean value को minus करेंगे और division को निकाल लेंगे और division निकालने के बाद कुल division जो है उसमें जमा और घटा के निसानों को नजर अंदाज करते हुए total कर लिया जाएगा तो ये value जो है sum of division कहलाएगी या total division कहलाएगी तो A स्थान के लिए total division 2 है B स्थान के लिए total division 6 unit है और C स्थान के लिए total division 10 unit है अब हम mean division कैसे निकालेंगे mean division निकालने के लिए जो total division है उसको n number से divide कर देंगे n कितना है यहाँ पर 5 तो 2 को 5 से divide किया तो a स्थान के लिए mean division कितना है 0.4 ऐसे 20 स्थान के लिए कितना है 6 divided by 5 is equal to 1.2 और c स्थान के लिए mean division 10 को 5 से divide कर देंगे तो वो 2 आ जाएगा अब अब mean division को देखें तो mean division बता रहा है हमें कि a स्थान पर जो उत्पादन है उसमें consistency पाई जा रही है अर्था mean division कम होगा तो consistency ज़्यादा होगी और b स्थान पर consistency और कम है और c स्थान पर consistency बहुत कम है तो इसी उधारन को हम आगे एक और विस्तार से समझते हैं इस डाइग्राम में उनी स्थानों के उत्पादन को रेखा रेक के द्वारा लाइन ग्राफ के द्वारा दिखाया गया है ए स्थान blue line से दिखाया गया है b स्थान के उत्पादन को red color से और c स्थान के उत्पादन को green color से दिखाया गया है इन तीनों इस्थान का जो मूल जो मीन है माद्ध है वो कितना है दो जो कि इस लाइन के द्वारा बलैक कलर की जो लाइन है इसके द्वारा दिखाये गया है अब हम पिछले उधारन को देखें तो एस्थान का मीन डैविशन कितने था 0.4 यानि औस तन जैसा कि यहां ब्लू कलर का जो बॉक्स आया है यह दिखाता है कि मीन से उस स्थान की वैलू औस तन कितने दूर तक लाई करेगी या पाई जा रही है इसी प्रकार 20 स्थान की जो वैलू है वो मीन के ज्यादा दूर तक 1.2 यूनिट दूर तक फैलू हुई है अर्था इसका मतलब यह हुआ कि जितनी ज़्यादा मीन डैविशन होगी उतनी ज़्यादा आंकड़ों में वैरियबिल्टी होगी इसी प्रकार 20 स्थान को देखें तो इसकी ज़्यादा वैरियबिल्टी और ज़्यादा है मीन से 2 प्लस और माइनस यानि कोई भी आंकड़े यानि कोई भी डाटा या कोई भी मद मीन वैलू से 2 यूनिट उपर तक प्लस तक या 2 यूनिट माइनस तक कहीं भी लाई कर सकता है जब माद्द की बात कर रहे हैं तो माद्दे विचलन का मतलब यह होगा माद्दे विचलन के मूल का मतलब यह है कि आंकड़ों के मद केंदरी मूल या माद्दे से औसतन कितनी दूरी पर पाए जा रहे हैं जितनी ज़्यादा माद्दे विचलन होगा यह जितना ज़्यादा mean deviation होगा उतना ज़्यादा variability होगी consistency उतनी कम होती जाएगी यानि variability बढ़ेगी तो consistency कम होगी अर्थाथ अगर mean deviation की value बहुत कम है तो इसका मतलब कि वो आंकड़े उन पे हम विश्वास कर सकते हैं अर्थाथ जो भी अगला उत्पादन होगा वो mean के pass में होगा mean value के इर्द गिर्द होगा जितनी ज़्यादा variability होगी उतनी ही कम consistency होगी अर्थाथ अगर यहाँ पर mean value 2 unit है तो अगर इस case में देखें तो C case में mean deviation 2 unit है तो इससे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि अगली साल जो उत्पादन होगा वो जरूरी नहीं है कि 2 unit ही हो वो 3 unit भी हो सकता है और 4 unit भी हो सकता है और हो सकता है वो 0 unit भी हो क्योंकि इसमें variability बहुत ज़्यादा है जितनी ज़्यादा variability होगी उतना कम हम अनुमान लगा सकते हैं माद्विचलन के अर्थ और महत्व को समझने के बाद अब हम कुछ प्रश्णों का अभ्यास करेंगे जो कि mean deviation या मादविचलन से संबंदित हैं और महतपूर्ण भी हैं और प्रश्न है कि मादविचलन या mean deviation कैसे ग्याद करेंगे and the options are mean को n से divide करके या sum of deviation from mean divided by n under root of deviation from mean divided by n or square of deviation from mean divided by n think over it and the correct answer is sum of deviations from mean divided by n और अगला प्रश्न है इस चिन को दिये गए चिन को किस नाम से पुकारा जाता है option है lambda, sigma, pi या alpha think over it and the correct answer is sigma अगला प्रश्न है माद्य विचलन या mean deviation में माद्य से सभी विचलनों को dash महत्व दिया जाता है और option है समान कम विचलन को कम और ज्यादा विचलन को अधिक या ज्यादा या कोई नहीं think over it and the correct answer is समान माद्य विचलन में माद्य से सभी विचलनों को समान महत्व दिया जाता है अगला प्रश्न है माद्य विचलन में ग्याद कीजिए माद्य विचलन ग्याद कीजिए यदि मद इस प्रकार हूँ अर्थात किसी भी डेटा सेट में अगर ये आंकड़े हों तो इसका मादे विचलन क्या होगा और डेटा इस प्रकार है तीन, छे, छे, साथ, आठ, ग्यारा, पंदरा और सोला और option है, 1st option is 4.25, 4.05, 3.95 या 3.75, think over it and the correct answer is 3.75 अर्थात उप्रोक्त आंक्णों का माद्दे विचलन 3.5, 3.75 है अगला प्रश्न है माद्दे विचलन या मीन देवीशन का सूत्र या फॉर्मूला निम्न मैं से कौन सा है अगला प्रश्न है दो छात्रों के पढ़ाई करने की अवधी का माद्दे समान है लेकिन छात्र A का माद्दे विचलन छात्र B से कम है तब निम्न मैं से क्या सत्य होगा और ओप्शन इस प्रकार है छात्र A की पढ़ाई के समय में छात्र B से अधिक निरंतरता या कंसिस्टेंसी है चातर B के पढ़ाई करने के समय में चातर A से अधिक निरंतरता या कंसिस्टेंसी है चातर A और चातर B के पढ़ाई के समय में कोई अंतर नहीं है चातर A और चातर B के पढ़ाई करने के समय में कोई निरंतरता या कंसिस्टेंसी नहीं है ठिंक ओवर इट एंड दी करेक्ट आंसर इज छात्र A की पढ़ाई के समय में छात्र B से अधिक कंसिस्टेंसी है अर्था जिसका माद्दे विचलन कम होगा उसमें उतनी अधिक कंसिस्टेंसी पाई जाएगी अगला प्रश्ण है यदि किसी स्थान की चार महिनों की वर्शा की मात्रा सेंटीमीटर में इस प्रकार हो जैसे 50 सेंटीमीटर, 40 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर तो माद्दे विचलन या मीन डेविशन निम्ण में से क्या होगा option है 15 cm, 25 cm, 30 cm और 20 cm इस पर गहन विचार करें और सही answer है 15 cm अगला प्रश्न है दो मादे विचलनों या मीन डेविशन 10.2 या 20.4 इन मैंसे किसकी निरंतलता या कंसिस्टेंसी अधिक होगी option है 10.2, 20.4, दोनों की या किसी की भी नहीं think over it and the correct answer is 10.2 10.2 की वाले मीन डेविशन की निरंतलता या कंसिस्टेंसी अधिक होगी अगला प्रश्न है मादे विचलन का मूल बढ़ने से निरंतलता पर क्या प्रभाव पड़ेगा option है consistency बढ़ेगी, consistency घटेगी, consistency इस्थिर रहेगी या फिर consistency आइस्थिरता होगी consistency में आइस्थिरता होगी correct answer is consistency घटेगी जितनी जादा मादे विचलन बढ़ेगा उतनी ही जादा consistency कम होती जाएगी अगला प्रश्न है मादे विचलन की गणना करते समय निम्न मैंसे कौन से कदम उठाए जाएगे option है मादे का बहुलक या मादे की गणना करना केंद्री मूल से मदों का विचलन निकालना विचलनों की योग को मदों की संख्या से भाग देना या उप्रोक्त सभी अर्थात मादे विचलन की गणना करते समय सबसे पहले केंद्री वैलू निकाली जाएगी फिर उससे मदों का विचलन निकाला जाएगा और फिर विचलनों को टोटल किया जाएगा अर उसमें से उसको मदों की कुल संख्याय अर्थात n से भाग दे दिया जाएगा तब जो value निकल के आएगी उसे हम main deviation कहेंगे अगला प्रशन है माद्दे विचलन की गड़ना कीजिए यदि मदों की संख्या मदों का जो मूल है वो 10, 9, 8, 3 वा 10 हो option है 4 second option है 3 third option है 2 and fourth option है 5 इन मैंसे क्या सही answer है या उप्रोक्त मैंसे कोई नहीं correct answer is 2 अर्थात उप्रोक्त जितनी भी value दी गई है उनका माद्दे विचलन 2 है माद्दे विचलनों की गड़ना कीजिए माद्दे विचलन की गड़ना कीजिए यदि मदों का मूले 10 15 17 23 वह 10 हो option है 4 3 2 5 इन मैंसे कौन सा सही option है जो उप्रोक्त आँख्रों के माद्दे विचलन को दर्शाता है या कोई नहीं correct answer is 4 अर्थात उप्रोक्त आँख्रों का सही माद्दे विचलन 4 है अगला प्रश्ण है माद्दे विचलन की गड़ना कीजिए यदि मदों का मूले 13, 18, 17, 33 वा 19 हो इन मदों का माद्दे विचलन निम्न मैं से कौन सा होगा 3.2, 5.2, 2.7 या 5.7 या उप्रोक्त मैं से कोई नहीं अगला प्रश्ण है माद्दे विचलन की गड़ना कीजिए यदि मदों का मूले इस प्रकार हो 23, 16, 22, 33 वा 27 इन मूलें का माद्दे विचलन निम्न मैं से क्या होगा आप्शन है 3.23, 5.26, 4.64, 5.75 या उप्रोक्त मैं से कोई नहीं और करेक्ट आंसर इज 4.64 ये उप्रोक्त आखडों का सही माद्दे विचलन है अगला प्रशन है माद्दे विचलन की गड़ना कीजिए यदि मदों का मूले इस प्रकार हो 21, 22, 23, 24, 25 इन मूलें का माद्दे विचलन निम्न मैं से क्या होगा आप्शन है 3.2, 2.2, 1.2 या 2.75 या उप्रोक्त मैं से कोई नहीं 1.2 या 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 य